एक्ट्रेस रीमा लागो का अंतिम संसकार गुरुवार शाम उशिवारा, मुंबाई, शमशान घाट पर किया गया। इस मौके उन स्टोज में से ज़्यादातर गायब रहे, जिनकी मा का रोल रीमा ने किया था। खासकर सल्मान की बात करे तो रीमा ने साथ फिल्मों में उनकी मा का रोल किया था। एक इंटर्व्यू में उन्होंने कहा भी था कि सल्मान हमेशा उनके फेवरेट बेटे रहे हैं। हाला कि सल्मान रीमा की अंतिम यात्रा में दिखाई नहीं दिये। बतादे की सलमान फिलहल, UAE में टाइगर जिन्दा है की शूटिंग में बिजी हैं। बेटी ने पूरी की अंतिम प्रिया। रीमा लागू का रियल में कोई बेटा नहीं है। हाँ एक बेटी जरूर है मृन्मे लागू जिसने उनकी अंतिम प्रिया का जिम्मा उठाया। रीमा को अंतिम विदाई देने का जोर, रिशी कपूर, किरन कुमार, राकेश बेदी, तन्वी आजमी और राजा मुराद सहित कई सेलब्स दिखाई दिये। बतादे की सीने में दर्द के बाद रीमा को कोकिला बेन हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया था। गुरुवार तीन बच कर पंद्रह मिनट पर उन्होंने आखिरी सांस ली। रीमा ने हिंडी के अलावा मराथी फिल्मों में भी काम किया। टीवी सीरियल में भी काम किया। सीरियल में सास बहु की लड़ाई को लोगों ने खुब पसंद किया। रीमा सास के रोल में थी। काफी धक्का लगा और विश्वास ही नहीं हुआ कि रीमा नहीं रहीं। बड़ा टेलेंट हमारे बीच से काफी कम उम्र में चला गया, बहुत दुखद है। संजय दत ने कहा, मैंने एक फिर अपनी मा को खो दिया है। मैंने उनके साथ हर फिल्म में कुछ नया सीखा है। बॉलिवुड में उनकी कमी पूरी होना नामुम्किन है। प्रियंका चोपड़ा ने लिखा, रीमा लागू का निधन सिनेमा को एक बड़ा नुकसान है। आप हमेशा हमारी ओन स्क्रीन फेबरेट मम्मी रहेंगी। माधूरी दीक्षित टेलेंटिड, ब्यूटीफुल रीमा लागू को हम हमेशा मिस करेंगे। मेरी साथ बनाएं परिवार के साथ हैं। रिशी कपूर के मुताबिक रीमा के साथ कुछ ही फिल्मों में काम कर सका। पर वो मेरी अच्छी दोस्त रही। दिल से उन्हें श्रधान जली। आलिया भट ने लिखा, रीमा जी की खबर सुनकर बहुत बुरा लगा। वो बहतरी नदाकारा थी। मुझे हमेशा उनका काम पसंद आया है।